लगभग सब कुछ एक्सप्लोर करने के बाद में हमारी एंट्री होती है एंड में सभा निवास के अंदर, मतलब Diwan-i-Am के अंदर। और जैसे हम एंटर करते हैं हमारे कैमरे को करवा दिया जाता है शट डाउन। नमस्कार देवियों और सज्जनों, आज के इस वीडियो के अंदर हम जाने वाले हैं जयपुर के City Palace को एक्सप्लोर करने के लिए। जयपुर का City Palace काफ़ी स्पेशल होने वाला है। स्पेशल क्यों है वो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। अब तक जितने भी हिस्टोरिकल एंड रिलीजनल पैलेस पे मैं विजिट करने गया हूँ, उनमें सबसे एक्सपेंसिव टिकट का प्राइस हमें जयपुर के City Palace का देखने को मिलता है। टिकट भी काफ़ी स्पेशल है। तो आगे आप लोगों को इस वीडियो में सब कुछ देखने को मिलने वाला है, किस प्रकार की टिकट है, इसका प्राइस इतना ज़्यादा क्यों है और किस प्रकार का हमें इतिहास देखने को मिलता है जयपुर के City Palace के बारे में। सब कुछ जानने वाले हो आप लोग आगे इस वीडियो में। वीडियो के साथ बने रहिएगा और आप लोग घर बैठे जयपुर के City Palace को एक्सप्लोर कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। Let's go. So guys, अभी हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं जयपुर के City Palace के सामने टिकट काउंटर है, वहाँ पर हमने यहाँ पर टिकट परचेज कर ली है। अब सबसे पहले मैं आप लोग यहाँ पर टिकट काउंटर दिखा देता हूँ और यहाँ पर आप लोगों को मैं टिकट भी दिखाने वाला हूँ। टिकट काफ़ी स्पेशल है, इसकी टोटल प्राइस है तीन सौ रुपये। आप लोग देख सकते हैं, इस वीडियो को पॉज करके टिकट की डिटेल भी पढ़ सकते हैं। और गाइस कितनी बड़ी टिकट है, मतलब एक ए फोर साइज़ के पेपर में ये प्रिंट होके आप लोगों को दी जाती है। इतनी बड़ी टिकट मैंने पहली बार देखी है। यह है जयपुर के City Palace का एंट्री गेट। तो चलो यहाँ से एंट्री करते हैं। प्रवेश द्वार, जो कि राजेंद्र पोल के नाम से भी जाना जाता है, इस द्वार से हमारी एंट्री हो जाती है जयपुर के City Palace के प्रांगण के अंदर। अब गाइस आप लोगों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि जयपुर के City Palace का निर्माण सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय के द्वारा करवाया गया था। अब इसका निर्माण इसलिए करवाया गया था क्योंकि महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय अपने दरबार को आमेर किले से जयपुर के अंदर शिफ्ट करना चाहते थे। इसके चलते यहाँ पर सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में इस City Palace का निर्माण महाराजा सवाई जय सिंह सेकंड के द्वारा करवाया गया था। अब जैसे मैं प्रांगण में एंटर करता हूँ, चारों तरफ का व्यू यहाँ पर आप लोग देखो काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। राइट साइड में कॉर्नर में हमें घंटाघर देखने को मिलता है। बीच में आप लोग ये बिल्डिंग देख रहे हैं, इस बिल्डिंग के बारे में भी मैं आप लोगों को आगे डिटेल में बताऊंगा। और लेफ्ट साइड का व्यू आप लोग देख सकते हैं। लेफ्ट साइड में यहाँ पर एक काफ़ी अट्रैक्टिव चीज़ रखी गई थी, वो चीज़ है यहाँ पर एक गाड़ी। आप लोग देखो पिंक कलर की गाड़ी है। पिंक कलर की गाड़ी बहुत ही कम देखने को मिलती है। मैंने तो मतलब बहुत ही कम देखी है, कम क्या शायद मैं कहूँ ये पहली गाड़ी मैंने पिंक कलर में देखी है तो मैं गलत नहीं होऊंगा। यहाँ पर पिंक कलर की गाड़ी है, यहाँ पर आप लोग खड़े होकर फ़ोटो ले सकते हैं। स्पेशली ये फ़ोटो शूट के लिए ही रखी गई है। आप लोग इसके अंदर तो नहीं बैठ सकते, अंदर बैठने की परमिशन नहीं है, बट आप लोग बाहर खड़े रहकर इसके साथ में फ़ोटो खिंचवा सकते हैं और आप किसी भी सोशल मीडिया पर शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी बहुत मैं भी फ़ोटो शूट करवा लेता हूँ, उसके बाद में आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब गाइस मैं आप लोगों को जयपुर के City Palace के बारे में काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, यदि आप लोग यहाँ पर घूमने आ रहे हैं तो।
जयपुर के City Palace के अंदर आप लोगों को बहुत सारे सेक्शन देखने को मिलते हैं, जिनमें आप लोगों को फोटो गैलरी का सेक्शन है, उसमें आप लोगों को बहुत सारी फ़ोटोज़ देखने को मिलेगी। एक और दूसरा सेक्शन हमें देखने को मिलता है जिसको कपड़ा गैलरी कहा जाता है। उस कपड़ा गैलरी के अंदर बहुत सारे कपड़े हैं जिनको आप लोग खरीद सकते हैं, देख भी सकते हैं। ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, लिमिटेड ही है, क्योंकि लिमिटेड ही दुकानें अवेलेबल है। और इस City Palace के अंदर आप लोगों को Diwan-i-Am और Diwan-i-Khas भी देखने को मिलेगा, जो कि मैं आप लोगों को आगे दिखाने वाला हूँ। अब यहाँ पर मैं पहुँच चुका हूँ। अब आप लोगों को इस सामने वाली बिल्डिंग के बारे में बताता हूँ। अभी आप लोगों की आंखों के सामने है जयपुर के City Palace का Mubarak Mahal. इसके अंदर भी हम जाने वाले हैं, पर उससे पहले तो गाइस ये है City Palace का Mubarak Mahal. इसके अंदर भी हम जाने वाले हैं, बट उससे पहले मैं आप लोगों को एक जानकारी दे देना चाहता हूं कि आप लोग अंदर कैमरे को लेके नहीं जा सकते। आपके पास में चाहे मोबाइल है चाहे कैमरा है, अंदर लेके जाना एलो बिल्कुल भी नहीं है। आप अंदर के सीन्स को कैप्चर नहीं कर सकते, तो अंदर का कोई भी सीन अनफॉर्चुनेटली मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाऊंगा। केवल Mubarak Mahal की बात नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे सेक्शंस है। अभी मैंने आप लोगों को बताया, जैसे फोटो गैलरी हो गई, शॉप वाला सेक्शन हो गया जहाँ पर हमें बहुत सारे कपड़े और कपड़ों वाला सेक्शन हो गया, म्यूजियम वाला सेक्शन भी है जिसमें बहुत सारे वेपन, बहुत सारे अस्त्र शस्त्र रखे गए हैं। वहाँ पर भी फ़ोटो लेने की बिल्कुल भी परमिशन नहीं दी गई है। आप लोगों को मैं शब्दों के माध्यम से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। Diwan-i-Am और Diwan-i-Khas भी हमें देखने को मिलते हैं। Diwan-i-Khas के अंदर तो फोटोशूट और वीडियोग्राफी करने की पूरी की पूरी परमिशन थी, जो कि आगे मैं आप लोगों को दिखाने वाला भी हूं। लेकिन Diwan-i-Am, जिसको सभा निवास भी कहा जाता है, उसके अंदर मैं जैसे एंटर करता हूँ, मेरे साथ में क्या सीन होता है वो आगे आप लोग देख लेना। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अंदर जाके फ़ोटो लेने की या फिर वीडियोग्राफी करने की परमिशन क्यों नहीं है।
इधर नहीं जा सकते।
सबसे पहले गाइस मैं जाता हूँ फोटो गैलरी के अंदर।
अंदर कहाँ पे?
तो फोटो गैलरी के अंदर मुझे बहुत सारी फ़ोटोज़ दिखाई दे रही थी और उन फोटोज़ के ऊपर जयपुर के जितने भी किले हैं, वो चाहे नाहरगढ़ किला हो, आमेर का किला हो, जयगढ़ किला हो, या फिर जितने भी हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं उनके बारे में हमें जानकारी देखने को मिलती है।
यहाँ पे। और इसके अंदर ये क्या है? Thank you.
और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि हमें फ़ोटो फ्रेम के अंदर बहुत सारी जगह पर आमेर किले का, जयगढ़ किले का, नाहरगढ़ किले का ब्लूप्रिंट भी हमें देखने को मिला था, क्योंकि किस प्रकार से उस किले का निर्माण किया गया था। पुराने समय में भी ब्लूप्रिंट है वो तैयार किए जाते थे, अभी तो नॉर्मल तकनीक हो गई, लेकिन पुराने समय में वो सब कुछ किया जाता था। और उस फोटो गैलरी के अंदर गाइस हमें पूरी की पूरी रामायण, पूरी की पूरी महाभारत देखने को मिलती है, जो कि मैं आप लोगों को केवल शब्दों के माध्यम से ही बयां कर सकता हूँ। लेकिन मैंने वहाँ पर एक बहुत ही स्पेशल चीज़ नोट की जो कि मुझे नई जानने को मिली। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि चक्रव्यूह नाम सुनते ही आप लोगों के दिमाग में क्या आता है। आप लोगों के दिमाग में एक गोल सर्किल नुमा आकृति आती होगी जो कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होगी।
सिंपल सी बात है, क्योंकि इस चक्रव्यूह का उल्लेख महाभारत में किया गया है और क्यों किया गया है वो आप सभी जानते ही हैं। लेकिन गाइस जी, हमें फोटो गैलरी के अंदर एक प्रकार का चक्रव्यूह नहीं, बहुत प्रकार के चक्रव्यूह का उल्लेख देखने को मिलता है। तो बहुत सारी जानकारी है, शब्दों के माध्यम से उसको एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल है। लेकिन तीन सौ रुपये की टिकट देखने में बहुत ज़्यादा लगती है, लेकिन यदि आप लोग घूम के आओगे तो टोटली ये तीन सौ रुपये की टिकट है वो वर्थ इट मुझे लगती है। और म्यूजियम, इसकी जो शस्त्रागार की गैलरी है वो इतनी विशाल है कि उसके अंदर भर भर के लाखों करोड़ों की संख्या में वेपन रखे हुए हैं। आप लोग काउंट नहीं कर सकते, इतने सारे वेपन हैं। और शायद यही कारण है कि उन सब की सिक्योरिटी के चलते कोई भी वीडियो या फिर कोई भी फ़ोटो लेने की परमिशन नहीं है, क्योंकि बहुत बार न्यूज़ में भी हमें देखने को मिलता है कि किसी किले के अंदर है या फिर किसी गढ़ के अंदर है कोई चोरी हो जाती है और वहाँ के हथियार और वहाँ के जो भी इतिहास से जुड़े डॉक्यूमेंट होते हैं या फिर कुछ भी इतिहास से जुड़ी चीज़ें होती है वो चोरी कर ली जाती है। तो उसके चलते शायद यहाँ पर फोटोग्राफी की और वीडियोग्राफी की परमिशन नहीं है। मैं अंदर पूरे सेक्शन के अंदर घूम के आया था, इतना लग्जरी था और इतने सारे वेपन्स थे। तीन सौ रुपये मुझे वर्थ इट लगे। पहले तो जब मैंने टिकट के लिए प्राइस दिया तो मुझे थोड़ा सा अजीब लगा माइंड में कि यार इतना प्राइस मैं किसी टिकट के लिए दे रहा हूँ, आज तक की इतनी प्राइस मैंने नहीं दी तीन सौ रुपये की टिकट, वो भी एक इंसान के लिए। लेकिन घूमने के बाद में मुझे वो वर्थ इट लगे। आप लोग भी घूमने के लिए आना चाहते हैं तो आप लोग घूमने आ सकते हैं, लेकिन यदि आप लोग मेरी तरह व्लॉग बनाने, वीडियो कैप्चर करने, फ़ोटो लेने के लिए आते हैं तो आप लोग नहीं आइए, क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर कुछ कंटेंट मिलने वाला भी नहीं है। बाकी आप लोगों की मर्जी है, हिस्टोरिकल पहले ऐसा इसको विजिट करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिए। अभी हमारी एंट्री हो चुकी है Diwan-i-Khas के अंदर, और Diwan-i-Khas के अंदर हमें देखने को मिलते हैं विश्व के सबसे बड़े चांदी के पात्र, और उन चांदी के पात्रों में भरा हुआ है गंगा जल। तो गाइज अभी हमें Diwan-i-Khas के अंदर अवेलेबल है। यहाँ पर मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ इस Diwan-i-Khas के अंदर। यहाँ पर वीडियोग्राफी की और फोटोग्राफी की परमिशन है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हमें, उम, कुछ इंस्ट्रूमेंट देखने को नहीं मिलते हैं। वेपन्स भी हैं और चांदी के गंगाजली भी हैं, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। सबसे पहले इधर देखते हैं, यहाँ पर देखो एक सर्किल बना हुआ है, डिजाइन्स के अंदर वेपन्स रखे हुए हैं, और ये है गन्स, बंदूकें जो उस टाइम काम में ली जाती थी अंग्रेजों के समय में भी और पुराने समय में भी। उसके बाद में हमें पीछे की तरफ और भी बहुत सारी बंदूकें देखने को मिलती है, जो कि मतलब यहाँ पर सजा के रखी गई है देखने के लिए। यहाँ पर फोटोग्राफी की परमिशन है। अब जैसे हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, आगे लेके चलता हूँ मैं आप लोगों को।
ऊपर भी आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार की कारीगरी की गई है और इसको Diwan-i-Khas के नाम से जाना जाता है। Diwan-i-Am में भी मैं लेके चलूँगा आप लोगों को, बट वहाँ पर क्या सीन होता है वो आगे देखना। अब ये गाइस विश्व का सबसे बड़ा चांदी का पात्र जिसके अंदर एक गंगा जली भर के रखी गई है। आप लोग इंग्लिश में भी यहाँ पर पढ़ सकते हैं और मैं आप लोगों के लिए हिंदी में भी यहाँ पर अवेलेबल करवा देता हूँ। राइट साइड में यहाँ पर हिंदी में भी लिखा हुआ है, तो आप लोग डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज कर लेना। फुल एचडी में मैंने वीडियो अपलोड किया है, आप लोग इस चीज़ को वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो दो गंगा जली रखी हुई है आमने सामने, ये बहुत बड़ी है। ऐसा माना जाता है कि विश्व की सबसे बड़ी गंगा जली यहाँ पर हमें देखने को मिलती है जयपुर के City Palace के अंदर। तो यहाँ पर हमें वीडियोग्राफी की परमिशन थी, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा कैप्चर कर लेता हूँ। उसके बाद में इधर आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर और भी बहुत सारे वेपन्स रखे हुए थे। अब ये बीच में आप लोगों को देखो ढाल भी है, भाले भी है और तलवारें रखी हुई है। ये आप लोगों को स्पेशल डिजाइन दिखाई दे रही है पत्ती के जैसी, तो एक्चुअल में पत्ती नहीं है, ये पत्ती की टाइप से तलवारें यहाँ पर इसके अंदर डाल डाल के ऐसे शेप दी गई है। आप लोगों में क्लोज लुक भी दिखा देते हैं। यहाँ पर देखो ये तलवारें हैं। तो बहुत सारे वेपन रखे हुए थे, बट ये वेपन कुछ भी नहीं है। ये वेपन एक्चुअली में कुछ भी नहीं है। आप लोग City Palace के जो रियल म्यूजियम है या फिर मैं कहूँ शस्त्रागार है, उसके अंदर वेपन देखोगे अनगिनत, मतलब लाखों की संख्या में वहाँ पर वेपन रखे हुए हैं। और वही कारण है जो मुझे लगता है कि शायद वहाँ पर अंदर फोटोग्राफी की, वीडियोग्राफी की परमिशन नहीं है। उसके बाद में गाइस हमारी एंट्री होती है यहाँ पर प्रीतम निवास चौक के प्रांगण के अंदर। ये एक प्रांगण है, काफ़ी खुला है, आप लोग आके यहाँ पर रिलैक्स कर सकते हैं। चारों तरफ का व्यू आप लोग देख सकते हैं और यहाँ पर हमें Chandra Mahal भी देखने को मिलता है, तो वो भी मैं आप लोग यहाँ पर दिखा दूंगा। चलो सबसे पहले आप लोग व्यू देखो चारों तरफ का और आगे की तरफ चलते हैं अब हम। अब यहाँ पर जैसे मैं आगे की तरफ आता हूँ, यहाँ पर हमें दो गेट और देखने को मिलते हैं। एक गेट तो मयूर गेट के नाम से जाना जाता है तथा दूसरा गेट है वो लहरिया गेट के नाम से जाना जाता है। आप लोग इस गेट को देख सकते हो, इसकी जो कारीगरी है वो मयूर के जैसे ही लग रही है, तो ये मयूर गेट के नाम से जाना जाता है। इधर ये ऑफिस है, आप लोग देख सकते हैं, इधर एंट्री वर्जित है। और उसके बाद में मैं आप लोगों को राइट में लेके चलता हूँ। इधर लहरिया गेट है, सामने आप लोगों को दो गेट दिखाई दे रही हैं, ये लहरिया गेट के नाम से जाने जाते हैं। इनके ऊपर काफ़ी बारीकी से कारीगरी की गई है, क्लोज में जाएंगे तब पता चलेगा। अंदर एकदम पास में जाके इनको छूने की परमिशन तो नहीं है क्योंकि बाउंड्री लगी हुई है बाहर, पर कितने सुंदर लग रहे हैं और बहुत ही बारीकी से कारीगरी की गई है।
राइट साइड में एक और गेट है, उसको भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। और ऊपर का व्यू भी आप लोग देखो। ये दोनों गेट लहरिया गेट के नाम से जाने जाते हैं और पीछे जो दो गेट थे उनको मयूर गेट के नाम से जाना जाता है। अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ एंट्री गेट, जिधर से हम एंटर हुए थे, ठीक है। यह है एंट्री गेट। अब यहाँ पर कुछ पर्यटक आए हुए थे, वो फ़ोटो शूट कर रहे थे। जैसे ये निकलते यहाँ से फ़ोटो शूट कंप्लीट करके मेरे को मौका मिल जाता है इस गेट को पास से कैप्चर करने का। आप लोग देख सकते हैं इस गेट का दृश्य। इधर से ही हम एंटर कर सकते हैं, इधर से हम एग्जिट कर सकते हैं और चारों तरफ का दृश्य इस प्रकार का हमें दिखाई देता है। अब मैं आप लोगों के लिए कुछ सिनेमेटिक शॉट Chandra Mahal के दिखाता हूँ। यह है Chandra Mahal के सिनेमेटिक शॉट, थोड़ी सी पुअर है बट एडजस्ट कर लेना। सामने यह है Chandra Mahal. अब Chandra Mahal के अंदर मैं नहीं गया था क्योंकि उतना टाइम नहीं था मेरे पास में, लेकिन हम यहाँ इस प्रांगण से Chandra Mahal को देख सकते हैं। कितना ही प्यारा, कितना ही सुंदर लग रहा था। उसके बाद में गाइस हम यहाँ से निकलते हैं और हमारी एंट्री होते हैं इस गेट की तरफ। इस गेट को एक्चुअल में किस नाम से जाना जाता है मुझे नहीं पता। अब इधर मैं जैसे एंटर करता हूँ, यहाँ पर कुछ स्पेशल मुझे देखने को नहीं मिला था क्योंकि यहाँ पर दुकानें थी। इन दुकानों पे आप खाना भी खा सकते हैं और कुछ खरीदना तो खरीद सकते हैं। वैसे खाना खाने के लिए आप लोगों को स्पेशली City Palace के अंदर भी रेस्टोरेंट मिल जाएगा, थोड़ा सा कॉस्टली होगा बट आप लोग वहाँ पर भी खाना खा सकते हैं। अब यहाँ पर मुझे कुछ स्पेशल दिखा नहीं, इसलिए मैं यहाँ से निकल जाता हूँ। और गाइज अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। इधर जैसे बाहर निकलता हूँ मुझे आगे की तरफ लेफ्ट साइड में एक रास्ता दिखाई दे रहा था। पहले मुझे नहीं पता था वो क्या है, बट लगभग सब कुछ एक्सप्लोर करने के बाद में हमारी एंट्री होती है एंड में सभा निवास के अंदर, मतलब Diwan-i-Am के अंदर। और जैसे हम एंटर करते हैं हमारे कैमरे को करवा दिया जाता है shut down. What is the real reason behind it? Can you comment? If you can then comment in the comment box. अब यहाँ पर गाइस हमारी एंट्री होती है सभा निवास, जो कि Diwan-i-Am के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर इस गैलरी के अंदर कुछ फोटोज लगी हुई थी। सभा निवास के अंदर पुराने समय में जो सभा होती थी, जो मीटिंग होती थी, उसके कुछ नमूने यहाँ पर संजो के रखे गए हैं। लेकिन अंदर बहुत कुछ है देखने के लिए। अंदर मैं जैसे जाता हूँ मेरे कैमरे को बंद करवा दिया जाता है। आप लोग आगे देखना।
और यही है गाइज जयपुर के City Palace का व्लॉग। आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ आप लोगों को ये व्लॉग कैसा लगा। इस व्लॉग को बनाने में मैंने काफ़ी मेहनत किया, तो मेहनत के लिए इस वीडियो को लाइक कर देना। बाकी मैं आप लोगों को इस व्लॉग के बारे में, जयपुर के City Palace के बारे में एक जानकारी दे देना चाहता हूं कि यदि आप लोग जाना चाहते हैं तो आप लोग ज़रूर जाइए जयपुर के City Palace में। एक पर्सन की टिकट का प्राइस है तीन सौ रुपये, लेकिन तीन सौ रुपये वर्थ it है। वीडियो के अंदर आप लोगों को उतना कुछ स्पेशल देखने को नहीं मिला होगा क्योंकि परमिशन नहीं थी अंदर कुछ भी कैप्चर करने की। लेकिन इतना बड़ा आर्मरी है, इतना बड़ा शस्त्रागार है जिसको मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता। मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि लाखों की संख्या में वहाँ पर वेपन रखे हुए हैं और शायद यही रीज़न है कि अंदर किसी भी प्रकार की फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी एलो नहीं है। आप लोग यदि डिटेल्स में पूरे के पूरे City Palace को विजिट करेंगे तो कम से कम चार से पाँच घंटे लग ही जाएंगे। तो चार से पाँच घंटों के लिए तीन सौ रुपये वर्थ it लगते हैं मेरे को। तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ आप लोगों को ये व्लॉग कैसा लगा। अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार के हिस्टोरिकल एंड रिलीजन पैलेस के व्लॉग लेके आते रहेंगे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। बाय।